नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आपका पड़ताल दुनिया भर की में स्वागत है। आज इंटरनेशनल डिप्लोमेसी क्या ट्विस्ट और टर्न ले रही है, इस पर चर्चा करेंगे हम और चर्चा में हमारे साथ Prabir Purkayastha हैं। तीन अहम सवाल जिन पर हम चर्चा करेंगे प्रबीर के साथ। पहला, G7 की बैठक Italy में हो रही है तेरह से लेकर पंद्रह तक, उसमें किन किन मुद्दों पर सवाल है और सबसे बड़ा सवाल रूस और यूक्रेन को लेकर है। दूसरा सवाल है किस तरह से दुनिया के ये देश जो बहुत पावरफुल देश माने जाते हैं, वे क्या रास्ता निकालेंगे gaza में जो जेनोसाइड चल रहा है उसे रोकने के लिए। और इसी बीच क्योंकि हो रही है ये बैठक Italy में और यूरोपियन यूनियन में जो राइट विंग शिफ्ट हुआ है उस पर भी हम चर्चा करेंगे नक्शों के साथ। तो प्रबीर, सबसे पहले Italy होस्ट है G7 का और जो पहला एजेंडा ही है जिस पर चर्चा शुरू हो चुकी है वह बता रहा है कि कोशिश अब फिर हो रही है कि किस तरह से रूस का पैसा जो कब्जा में ले रखा है उसके आधार पर यूक्रेन को, जेलेंस्की को 50 बिलियन डॉलर्स की एड की मदद दी जाए। यह कैसा एक खेल है अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में?
देखिए, इस पे दो बातें हैं। एक तो है G7 को कितना सीरियसली लेना चाहिए, क्योंकि ये है ऐसे मुल्कों की गठ गठबंधन जो कि दुनिया का एक वक्त पे दुनिया पर राज करते थे, इस वक्त वो नहीं है, क्योंकि यूरोपियन यूनियन की हाल अब देख ही रहे हैं क्या है इस वक्त। अमेरिका अभी ठीक है, अभी भी सबसे क्या कहेंगे पावरफुल देश मान सकते हैं, पर यूरोपियन यूनियन के साथ साथ यूके है, कनाडा है, इनकी औकात क्या है, ये प्रश्न चिन्ह इस पर बहुत बड़ा है। क्या दुनिया में इसकी कोई भूमिका इस वक्त है, जबकि चीन इसका बाहर है, रूस इसका बाहर है, भारतवर्ष इसका बाहर है।
जी। जी।
तो इन सब देखते हुए इसको हम कहेंगे, जैसे किसी ने कहा भी है, वाइट बॉयज क्लब, ठीक है ना, सफ़ेद चमड़ी देशों की जमा जमघट है, जिसमें जापान,
हम्म। और शायद इसीलिए हर बार जो है अफ्रीकी देशों को बुला लिया जाता है। इस बार Italy ने भी सात अफ्रीकी देशों को बुलाया है।
हाँ, वो शो जो कहते हैं शो दिखाने के लिए होता है, दिखाने का दांत और खाने का दांत अलग होता है।
कलर बैलेंसिंग
और जापान भी इसमें शामिल है। जापान भी इस वक्त दुनिया में बहुत बड़ा भूमिका अदा नहीं करता है। तो G7 एक ऐसे मुल्कों की कहेंगे मिल जमात है कि जिस जिसकी पावर घट रही है दुनिया में, पर उसकी अपना अपने बातों से उसको लगता है कि वो अभी भी दुनिया का दिशा निर्देश बता सकते हैं।
जमात है।
तो बात रही आपकी यूक्रेन।
पचास बिलियन डॉलर।
सवाल ये है कि 300 बिलियन डॉलर जो रूस का पैसा है वो विदेशी बैंकों में इसीलिए रखा था, जैसे हम भी रखते हैं विदेशी बैंकों में, हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स कहीं भी रह सकता है, पर ये ऐसे पैसे हैं जिसकी एवज में रूस सामान बेचा था और उसका जो पैसा था उन बैंकों में जमा था जो रूस के बाहर है, जर्मनी में, अमेरिका में, इत्यादि इत्यादि।
जी।
तो उसको जब्त करने का बहुत बड़ा प्लान इनका था कि हम फ्रीज कर दिए हैं, इसके बाद जब्त करेंगे। पर ये अगर करते हैं तो दुनिया में एक इस बात पे प्रश्न आएगा कि अमेरिका या यूरोपियन बैंक्स में कोई भी देश क्यों पैसा रखेगा जब कभी भी यूरोपियन देश या अमेरिका उसको जब्त कर सकता है।
जब्त कर सकता है।
तो इसीलिए यहाँ जो बात कही जा रही है, अगर आप फाइन प्रिंट को पढ़ेंगे तो ये कहा जा रहा है कि यूक्रेन को हम एड देंगे। एड का मतलब मालूम ही है आपका लोन होता है, एड नहीं होता है, लोन देंगे।
जी।
इसका जो कहेंगे एसेट कुछ बंधक रखनी पड़ती है, गिरवी रखनी पड़ती है, वो होगा रूस की बैलेंस जो हमारे बैंकों में पड़ा है।
जो गिरवी रखनी पड़ती है।
तो ये कोलैटरल, किसी और का कोलैटरल क्या आप ऐसे दे सकते हैं? ये भी वही सवाल आए।
रूस का पैसा आपने जब्त किया और अब आप उसको गिरवी रख रहे हैं।
जब्त नहीं किया, उसको फ्रीज किया, फ्रीज किया, जब्त नहीं कर पाए।
फ्रीज किया हाँ फ्रीज किया। लेकिन ऐसा लग रहा है कि जैसे मान के चल रहे हैं कि वो उन्हीं का हो गया है।
नहीं, ये अगर होता तो पहले इसी को दे देते यूक्रेन को, वो नहीं दे पा रहे हैं कि अगर ये करेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उनके बैंकों में कोई पैसा नहीं रखेगा। तो ये जो बात है, इसको देखते हुए उन्होंने कहा हमने फ्रीज किया, सीज नहीं किया, ठीक है ना, कब्जा नहीं कर लिया पर इसको फ्रीज कर दिया, ठंडा घर में डाल दिया। तो उसको आप कोलैटरल के तौर पे, गारंटी के तौर पे इस्तेमाल करना चाहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय कानून में ये भी गैर कानूनी है, क्योंकि अगर आप जब्त नहीं कर सकते तो और किसी का घर आप अपने लोन के लिए बंधक रख सकते हो उसके अनुमति के बिना।
कैसे बंधा कर रख सकते हैं?
तो ये वही सवाल है जो पहले थी, पर ये लोन है, कोलैटरल है, तो इसीलिए इनको लगता है कि शायद वो निकाल ले जाएंगे अभी, क्योंकि एक ना एक वक्त पे जाके अगर समझौता होता है तो पैसा तो रूस को वापस करना ही पड़ेगा।
जी। हम्म।
आपको मालूम है ईरान का पैसा जो सीज किया था, तीस साल बाद उन्होंने ईरान को वापस किया।
वापस किया।
तो ये जो चीज़ें हैं लंबे अरसे तक चलती है, तो ये भी उसी तरह का है। पर ये लोन है, पचास बिलियन डॉलर का लोन है जो यूक्रेन के जनता को एक ना एक वक्त पे जाके इन बैंकों को वापस देनी पड़ेगी। इससे अमेरिका और यूरोपियन देश जो हथियार बना रहे हैं वो यूक्रेन को भेजेंगे और कुछ पैसे भी देंगे जिससे वो यूरोप से सामान खरीद सकते हैं। तो उनका दोनों तरफ चलता है, उनकी को फायदा।
दोनों तरफ से उन्हीं को फायदा है। हाँ, तो अब हम चलेंगे जिसे कहते हैं युद्ध भूमि देखने के लिए, जहां के लिए 50 बिलियन डॉलर दोबारा जा रहे हैं। तो ये एक ऐसा नक्शा है जो लगातार चर्चा में बना हुआ है, ना यहाँ पे संघर्ष रुक रहा है और ना ही यहाँ पर सब कुछ होने के बावजूद अमेरिका और यूरोप पैसा लगाने में कोताही बरत रहे हैं, लगातार पैसा भेज रहे हैं यहाँ पर।
तो अब ये मैप अगर देखें तो देखेंगे कि जंग आज की तारीख पे करीब करीब बॉर्डर्स तक ही सीमित है और ये बॉर्डर्स बहुत चेंज नहीं किए हैं पिछले दो तीन महीने से। सिर्फ खार्किव इस इलाके में, ऊपर से कुछ आपको दिखाई पड़ रहा है, इस इलाके में छुटपुट लड़ाइयाँ हुए हैं। रूस वहाँ पर कुछ नया जगहों पे कब्जा इसीलिए किया है, वो कह रहे हैं इन जगहों से रूस के अंदर आके लोग मार करने की कोशिश कर रहे हैं, इसको हम रोकने के लिए यहाँ हमने कुछ कब्जा किया है। पर इसके अलावा मूल उद्देश्य उनको इन जगहों को आज़ाद करना था यूक्रेन के साथ जंग में, क्योंकि यूक्रेन पहले ही इन जगहों पर कब्जा वो खो चुके थे।
कब्जे से। हम्म।
यहाँ पर जो रूस बोल रूसी
तो आज की तारीख में जब हम बात कर रहे हैं तो ये जो पिंक कलर का दिखाई दे रहा है, इसमें रूस का प्रभुत्व हो गया है या युद्ध अभी चल रहा है यहाँ?
नहीं नहीं, ये तो प्रभुत्व हो गया बहुत पहले ही, ये तो क्राइमिया है जिसपे बहुत पहले ही इन्होंने ले लिया था।
जी
इसके बाद जो है इन जगहों पे रूसी नस्ल के जो लोग हैं, रूस रूसी बोलने वाले जो लोग हैं, इन्होंने जंग किया था अपने आज़ादी के लिए, का इनके यूक्रेन से मुक्त होने के लिए, जिसके बाद रूस ने वहाँ इंटरवीन किया था।
जी,
उसके बाद जो है बड़ा बहुत काफ़ी बड़ी लड़ाई हो रही है जो उसके बाद ही हुआ है, जिसमें यूरोपियन यूनियन, अमेरिका आज पूरी तरह से यूक्रेन का साथ है। तो ये इलाका देखते हुए लग नहीं रहा है कि बहुत बड़ा लड़ाई यहाँ होने वाला है। हाँ, हो सकता है इस इलाके में कुछ लड़ाई और हो, बॉर्डर्स को, हाँ, बॉर्डर्स को ठीक करने के लिए, ताकि यहाँ से जो हमला होता है यूक्रेन का शहर के ऊपर, उसको रोकने के लिए।
डोनेस्क वाला जो इलाका है,
पर ये बहुत बड़ा कोई अदला बदली नहीं होने वाला है। रूस के तरफ से ये है कि यहाँ अगर बॉर्डर फ्रीज हो जाता, उनके लिए उनकी वॉर एम्स जो था वो समझते पूरा हो जाएगा।
लेकिन जेलेंस्की इसके लिए तैयार नहीं है।
जेलेंस्की तैयार नहीं है क्योंकि यूरोपियन यूनियन और अमेरिका इसके पीछे लगातार कह रहे हैं कि रूस के खिलाफ ये लड़ाई हमारे लिए अच्छा है, रूस इससे कमज़ोर होगा और हम यूक्रेन के ज़रिए इनको और कमज़ोर करेंगे और दुनिया के मुल्कों की, दुनिया के तो नहीं, कम से कम यूरोप की मुल्क जो है इसमें ये अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के साथ है। सवाल इनकी है कि उनकी देश के अंदर इसका क्या असर पड़ेगा, क्योंकि बहुत कीमती लड़ाई है, बहुत पैसा खर्च करना, बहुत
जी, बहुत महँगा बहुत महँगा है। और बाइडन को भी चुनाव में जाना है, सुनक को भी चुनाव में जाना है, यानी अमेरिका और यूके दोनों ही चुनाव में जाने वाले हैं,
और यूरोपियन यूनियन की चुनाव अभी ही हो चुकी है, उस पर हम चर्चा करेंगे, उस, उसका भी एक हिस्सा जुड़ा हुआ है यूक्रेन की इस लड़ाई के साथ।
जिस पे हम भी हम चर्चा ही करेंगे। तो हम चलते हैं उसी खबर की तरफ़। तो देखिए, अब यूरोपियन यूनियन में जो चुनाव हुआ तीन से छह जून के बीच, उसके हिसाब से तो जो धुर दक्षिण पंथ है उसकी जीत होती दिखाई दे रही है और Italy में ही इस समय पूरा G7 भी है। ये जो समीकरण है यूरोप का दक्षिण पंथ की तरफ़ झुकाव का, इसे कैसे आप देखते हैं? क्योंकि इसका जो नक्शा है वो भी बहुत दिलचस्प है।
देखिए, यूरोपियन यूनियन एक बहुत बड़ा जमघट है देशों की, तो इसमें दो जो मुख्य देश है, ख़ास तौर से यूनाइटेड किंगडम को यूरोपियन यूनियन से निकलने के बाद, ये है France and Germany.
जी। Germany. हम्म।
France और जर्मनी दोनों जगह पे राइट विंग का राइटवर्ड शिफ्ट देखने को मिल रहा है। ख़ास तौर से जर्मनी में जो वहाँ राइट, बहुत ही राइट विंग पार्टी एएफडी करके है, उनका पलड़ा भारी हुआ है।
जी।
लग रहा था कि जिस तरह से वो उनके पहले वो क्या कहते, पूरी फांसीवादी बातें करते हैं, अभी भी हिटलर की
जी। हिटलर और नाजी से अपने को कनेक्ट करते हैं।
अपने आप को एक हिसाब से आइडेंटिफाई करते हैं।
जी।
इन सब को देखते हुए जर्मनी में एक राइटवर्ड शिफ्ट देखने को मिल रहा है। उसके साथ साथ जो ग्रीन पार्टी थी, ग्रीन पार्टी कमज़ोर हुआ है, तो एक तो ये है।
जी।
और फ्रांस में अगर आते हैं, वहाँ पर भी मारीन लेपेन की पार्टी जो है, लेपेन की पार्टी थोड़ी सी मजबूत हुई है, पर मैक्रॉन की जो पार्टी है, रिन्यू के पार्ट थे वो वो काफ़ी सीट्स लूज किए हैं।
जी। हाँ, मैक्रोन को परेशान कर दिया, नीचे हो गए। हम्म।
तो ये जो है दोनों, मैं कहूँगा यूरोपियन यूनियन के कर्णधार अगर इन दो देशों को माने आज के तारीख पे, इन दे, दे, दो देशों में ये फर्क नजर आ रहा है।
जी। तो इस समय यूरोपियन यूनियन का जो पार्लियामेंट्री इलेक्शन हुआ है उसके बाद तस्वीर कुछ इस तरह से बनी है।
तो इसमें देख सकते हैं कि मैक्रॉन की पार्टी है रिन्यू, इसका 22 सीट घटा है। ये मैक्रॉन उस अलायंस पे था, क्योंकि यूरोप का अलायंस है, तो उस अलायंस था, तो मैक्रॉन की पार्टी के सबसे ज़्यादा यहाँ पर 22 जो सीट घटे हैं, मैक्रॉन पार्टी के ज़्यादा घटे हैं।
जी। जो गठबंधन है। हम्म। जी।
और अगर देखें नॉन अलाइन, मतलब कभी भी जा सकते हैं, तो उनका जो है सैंतीस बड़ा है, उससे खास कुछ निर्णय नहीं ली जा सकती है।
जी। <laughs> लेकिन ग्रीन का कम हुआ है।
पर ग्रीन्स का, जर्मनी में ग्रीन्स का काफ़ी एक हिस्सा था वोट का, काफ़ी सीट्स थी, उस पर 19 लूज किया है।
जी।
तो ये दो शिफ्ट जो है कहाँ गया है? यूरोपियन जो ईपीपी है वो वॉन डर लेयन की पार्टी है जो यूरोपियन कमिश्नर है इस वक्त।
जी। जी।
पर उस तरह से अगर देखें काफ़ी इधर उधर बढ़ गया है। कोई खास राइटवर्ड शिफ्ट जर्मनी के अलावा और कुछ हद तक फ्रांस के अलावा दिखाई नहीं पड़ता है। तो हालाँकि कहा जा रहा था फार राइट पार्टीज काफ़ी गेन किया है, वो इस तस्वीर से नहीं निकलता।
हम्म।
ये ज़रूर है कि जो अपने आप को सेंट्रिस्ट कहते थे उनका एक हिस्सा नुकसान में है और ख़ास तौर से ग्रीन पार्टी जो पॉलिटिकली राइट में है, एनवायरमेंटल इशू पे लेफ्ट पे है, वो उसका नुकसान सबसे ज़्यादा हुआ है आपका फ्रांस के मैक्रॉन को छोड़ के।
हम्म। फ्रांस के मैक्रॉन को छोड़ दें, और मैक्रॉन भी यूक्रेन युद्ध में अमेरिका के साथ ही मुस्तैद दिखाई दे रहे थे।
तो इसको मैक्रॉन, जर्मनी, ग्रीन से सब जो है लड़ाई के पक्ष में थे। यूक्रेन का लड़ाई वो चलाना चाहते, उस पर अमेरिका और इनके बीच में कोई खास फर्क नज़र नहीं आता। और आपको याद होगा पहले जो एग्रीमेंट हुआ था यूक्रेन और रूस के बीच में, फ्रांस और जर्मनी उसका, इसके ये उनका ये भूमिका था कि हम बीच बचाव करेंगे, हम देखेंगे एग्रीमेंट ठीक से चले। उन्होंने बाद में कहा था ये तो हमने सिर्फ इसलिए किया था कि तब यूक्रेन को कैसे आर्म्स वगैरह दे के मजबूत बनाया जाए ताकि वो रूस के खिलाफ जंग कर पाए। तो ये तो बाद में कहा गया है।
जी।
तो इसीलिए इन पार्टीज़ की जो पॉलिसी थी और इन पार्टीज़ के क्या कंधे पे बंदूक रख के जो अमेरिका चला रहा है, उन पार्टीज़ की नुकसान हुआ है। क्या ये लार्जर जो रीअलाइनमेंट यूरोप का दिशा दिखाता है या नहीं, ये देखनी पड़ेगी। पर राइट विंग का इतना बड़ा गेन नहीं हुआ है जितना ग्रीन्स और मैक्रॉन के नुकसान हुआ।
नुकसान हुआ।
ग्रीन्स का जर्मनी में और मैक्रॉन का फ्रांस में। तो इसीलिए इन दो मुल्कों को, को हम क्योंकि ये समझते हैं कि बहुत अहमियत रखती है यूरोप में, तो इसीलिए एक राइट विंग शिफ्ट की बात हो रही है।
जी।
हाँ, इन दो, देश, दो देशों में राइट विंग एक शिफ्ट दिखाई पड़ रही है। पूर, पूरा यूरोप को अगर देखें तो उस तरह के खास कुछ उस तरह के चित्र नजर नहीं आ रहा
बड़े पैमाने पे। जी। अब हमारा बात करना बहुत जरूरी है gaza में जो हो रहा है, जिस तरह से Israel जेनोसाइड में उतरा हुआ है, पूरी तरह से संहार के भूमिका में है और उस पर कोई लगाम नहीं है। और जिस तरह की खबरें और वीडियो हम चाहते हैं कि दर्शक देखें भी उनको, वो दिल दहला रही हैं लगातार। आठ हजार से अधिक बच्चे प्रलयकारी कुपोषण और भूख का शिकार हैं। आधे से अधिक आबादी जो है gaza की, वह भूख और कुपोषण का शिकार है, यानी अपने सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रही है। और आप देखें कि पूरी तरह से खाली लिप सर्विस हो रही है कि ये शांति हो जाएगी, वो शांति हो जाएगी।
है। यूनाइटेड नेशंस की, डब्ल्यू एच ओ की जो प्रमुख लोग हैं वो साफ साफ कह रहे हैं कि एक ह्यूमैनिटेरियन बहुत बड़ा डिजास्टर इस वक्त gaza में है। gaza के आधे से ज़्यादा लोग इस वक्त भुखमरी के शिकार हैं और उन पे सामान पहुंचाना खाने का और दूसरे सामान पहुंचाना बहुत खतरनाक बन गया है, क्योंकि जंग जारी है। और जंग अब जानते ही एक तरफा जंग हो रहा है, क्योंकि आसमान उनके हाथ में है, समुंदर उनके हाथ में है और उन सेना भी घुस के घुस के मार के वापस आ रहे हैं और ये कार्यक्रम चल रहा है।
और सेना भी उन्हीं की है, उन्हीं के पास है उस तरह से।
उसमें कोई आ, कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा है कि वो रुकने वाला है या कुछ किसी तरह कोई शांति की व्यवस्था कायम हो। बार बार Israel के नेता लोग कह रहे हैं कि हम पूरी जीत जब नहीं तब जब तक नहीं हासिल करेंगे हम gaza में रहेंगे। पर gaza में रहेंगे ये नहीं कि gaza की ज़िम्मेदारी लेंगे, gaza की कोई ज़िम्मेदारी नहीं लेंगे, पर हमें कहीं भी किसी को मारने की अधिकार है।
हम्म, और
तो ये बातें कही जा रही है। तो भुखमरी के शिकार सिर्फ़ फिलिस्तीन की वहाँ की जनता नहीं हो रही है, पर इसके साथ साथ कोई आशा की किरण इस वक्त नहीं दिखाई पड़ रहा है।
किरण भी नहीं दिखाया।
सिर्फ़ इस बात की कि अगर समझौता होता है, जिस पर बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है, तो शायद शांति की ओर बढ़ सकते हैं। कतर बहुत देर से कोशिश कर रहा है बीच बचाव करने का, अमेरिका बोल रहा है हम भी इस शांति के साथ है, पर उसके साथ साथ Israel को प्रोटेक्शन दे रहा है ताकि Israel जो करना चाहता है उसको मोहलत दिए जाए, खुली छूट है और और भी टाइम दिया जाए जब तक कि अपना वॉर एम्स कत्लेआम ना कर दे।
हम्म जी। उसे खुली छूट, उसे खुली छूट है, पूरा पूरा कत्लेआम ना कर दे।
तो gaza की आधे से ज़्यादा जनता इस वक्त भुखमरी के कगार है, हम नहीं, W H O United Nation से कह रही है।
जी जी। और इसी बीच दिखाई देता है कि आ, लड़ाई दूसरी जगह पर भी पहुँची है, जिस तरह से आ, हमले हुए हैं और ख़ास तौर से ये जो खबर है, ये खबर बता रही है कि पूरा का पूरा जो इलाका है वहाँ पर ये संघर्ष और तेज हो रहा है।
gaza का असर पूरे वेस्ट एशिया पे पड़ रहा है, इसीलिए आप पहले भी देखे हैं कि यमन में जो हमले रेड सी पे किया है कि Israel के पास कोई जहाज़ पहुंचे रसद लेके उसको हम अटैक करेंगे।
जी।
पर हिजबुल्लाह और लेबनान दूसरा फ्लैश पॉइंट है और लगातार ये फ्लैश पॉइंट में गोलाबारी तो हो ही रही है, इस वक्त बमबारी भी हो रही है, मिसाइल दागी जा रही है और जो हिजबुल्लाह के खिलाफ जो इनका Israel का अटैक है वो सीरिया में हो चुका है।
हम्म। जी।
सीरिया में उनकी दूतावास पे हुआ है, जो हिजबुल्लाह नहीं पर उसका ईरान के दूतावास पे हो हुआ है कि ईरान के जनरल्स मारे गए हैं वहाँ पे और हिजबुल्लाह के जो लोग इस वहाँ पर सीरिया में है उन पर अटैक हुआ है और लेबनान में भी अटैक्स हो रहे हैं।
हिजबुल्लाह ने जो हम्म हाँ।
और ये जो उन्होंने दागा है, जब एक सीनियर कमांडर हिजबुल्लाह को जो Israel ने मार दिया, बमबारी करके मार दिया, मिसाइल दाग के मार दिया, उसके ऊपर उसके पलटा मार जो उन्होंने किया है, उन्होंने मिसाइल दागी है, रॉकेट फायर किया है Israel के अंदर।
मार दिया था। जी।
दोनों देश क्या जंग की ओर बढ़ रहे हैं? मतलब हिजबुल्लाह तो देश नहीं है, वो तो लेबनान का पार्ट है, पर लेबनान का सरकार का पार्ट है।
हम्म जी।
तो ये भी क्या ये और एक जंग, एक और एक जंग का क्या वहाँ पर ये खुल जाएगा, तो मोर्चा खुल जाएगा, ये देखने की बात है।
कि लेबनान भी शामिल होगा क्या उसमें? मोर्चा खुल जाएगा एक और।
इसीलिए ये बहुत चिंताजनक है कि दोनों तरफ से मिसाइल दागी जा रही है और इसका प्रोवोकेशन जो है Israel की तरफ से लगातार आ रही है, चाहे वो सीरिया के अंदर हो चाहे ये लेबनान में हो।
हम्म, तो लेबनान, सीरिया, gaza में चल ही रहा है, तो लगता है कि पूरे इलाके में एक युद्ध और एक दूसरे पर हमले की ट्रेंड जो है वो लगातार बढ़ेगा ही। बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर, हम नजर बनाए रखेंगे और दर्शकों से भी अपील है कि देखिए पड़ताल दुनिया भर की, ताकि इस तरह की जो खबरें हैं इंटरनेशनल न्यूज जिसका ताल्लुक हमसे भी है सीधे सीधे, उन पर एक दूसरे ढंग का चश्मा आपको मिले देखने का, समझने का और बहस करने का। शुक्रिया।